हेलो दोस्तों, welcome back to study with Tiwari channel. तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी सही होंगे और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे, क्योंकि पेपर नज़दीक है तो आपका पढ़ना स्वाभाविक ही है। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो इस क्लास में हम उपचारात्मक शिक्षण के बारे में फुल डिटेल से बारह क्वेश्चनों को देखेंगे जो अब तक की परीक्षाओं में पूछे गए हैं और उसके साथ ही स्पष्टीकरण भी पढ़ेंगे। तो आप क्लास में लास्ट तक बने रहें और यदि आपने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ इस क्लास को ज़रूर शेयर करें। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। निदान की परीक्षण विधि के प्रकार होते हैं। तो रीट 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। निदान की परीक्षण विधि के प्रकार होते हैं। तो आपको पता है एक होता है निदान और एक होता है उपचार। तो निदान में क्या होता है? निदान में हम कारणों का पता लगाते हैं कि क्या कारण हैं और उपचार में हम फिर उसका क्या करते हैं? उपचार करते हैं। तो निदान के जो प्रकार होते हैं वो दो होते हैं। अब अलग-अलग प्रकार से किस प्रकार से हैं आप देख सकते हैं, इसमें अलग-अलग प्रकार से दिए हुए हैं इसमें प्रकार। यदि निदान के बारे में आपसे पूछा जाए तो निदान दो प्रकार का होता है और उपचार भी दो प्रकार का होता है। तो एक तो होता है व्यक्ति केंद्रित और दूसरा होता है समूह केंद्रित। यदि आपको निदान एक व्यक्ति का करना है, पर्सनली करना है तो एक का कर सकते हो, और यदि सारे बच्चों का करना है, समूह में करना है तो समूह में भी कर सकते हो। दूसरा होता है अध्यापक निर्मित और मानकीकृत, इसको भी मान सकते हैं आप, क्योंकि अध्यापक निर्मित और मानकीकृत भी होता है, इसको भी आप अमानकीकृत भी बोल सकते हो, अमानकीकृत। ओके। हिंदी भाषा, हिंदी भाषा के मौखिक और लिखित, आप मौखिक के द्वारा भी निदान कर सकते हो और लिखित के द्वारा भी निदान कर सकते हो। तो मौखिक भी हो सकता है और लिखित भी हो सकता है। इस प्रकार से निदान के दो प्रकार होते हैं। नेक्स्ट, उपचारात्मक शिक्षण है। एक बात आप हमेशा याद रखो कि निदानात्मक परीक्षण होता है और उपचारात्मक क्या होता है, शिक्षण होता है। तो उपचारात्मक शिक्षण है इसमें और निदानात्मक क्या होता है, परीक्षण। सीख उपचार में तो हम उपचार देखेंगे, सीखने संबंधी कठिनाइयों का ज्ञान प्राप्त करना। तो ज्ञान प्राप्त करना, तो इसमें तो ज्ञान हम बच्चों का ले रहे हैं, तो मतलब निदान हुआ है। बालक की बर्तनी संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, तो पता लगा लगा रहे हैं तो निदान हुआ। शिक्षक के विषय संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, तो शिक्षक की विषय संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, जिसमें भी पता लगाना शब्द आए वो होता है निदान। और उपचार क्या होता है, जिसमें हम उपचार करते हैं कि अध्यापन संबंधी अध्यापन संबंधी कठिनाइयों को दूर करते हुए शिक्षण किया जाना। तो इसमें क्या हो रहा है? उपचार हो रहा है। कठिनाइयों को क्या किया जा रहा है? इसमें दूर किया जा रहा है कि अध्यापन संबंधी जो अध्यापन संबंधी जो कठिनाइयाँ हैं उनको दूर करते हुए शिक्षण किया जाना चाहिए। तो उपचार में क्या होगा? जो समस्या हमारे सामने आई है निदान के बाद उसका, उसको हमें दूर करना है, वो होता है उपचार। देखो उपचार में क्या क्या आता है? कमजोर शिक्षार्थियों के लिए शिक्षण अधिगम के दोषपूर्ण प्रभावों को दूर करना। तो इसमें दूर किया जाता है जो कमजोर शिक्षार्थी हैं, शिक्षण अधिगम में दोषपूर्ण प्रभावों को दूर करना। इसका आधार दोषों का निदान है, दोषों का निदान, निदानात्मक परीक्षण होता है। इसे चिकित्सात्मक अध्ययन कहा जाता है। कहने को तो चिकित्सात्मक दोनों को कह सकते हैं आप, निदान को भी उपचार को, लेकिन इसमें कहा जा रहा है अध्यापन। तो चिकित्सात्मक अध्यापन किसे कहा जाता है? उपचारात्मक शिक्षण को कहा जाता है। नेक्स्ट, सिम्पसन और योकम के अनुसार उपचारात्मक शिक्षण के आधारभूत विषय कौन-कौन से होते हैं कि आप उपचार किस किन विषयों का कर सकते हो। एक तो जिस प्रकार से किसी बालक के वाचन में अशुद्धि है तो उसके वाचन को सुधार सकते हो, लेखन में अशुद्धि कर रहा है लिखने में तो उस लेखन की अशुद्धियों को भी दूर कर सकते हो, उच्चारण में अशुद्धि है मतलब उच्चारण सही नहीं कर पा रहा है, शुद्धता से नहीं बोल रहा है, अशुद्ध बोल रहा है तो उसकी शुद्धता अशुद्धता को दूर कर सकते हो, भाषा को भी सही कर सकते हो और अंक गणित। तो याद रखना सिम्पसन और योकम के अनुसार उपचारात्मक शिक्षण के आधारभूत विषय कौन कौन से होते हैं? वाचन, लेखन, उच्चारण, भाषा और अंक गणित। क्रियाएं कौन कौन सी करें तो इसमें फुल डिटेल है। दूषित मनोवृत्ति त्रुटिपूर्ण आदतों आदतों को समाप्त करना। तो आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ उपचार में आपको जो बच्चे के बच्चे के सामने, आपके सामने बच्चे को लेकर जो समस्या आई है उसको दूर करना ही उपचार नहीं है। उपचार में आपको जो बालक में कोई त्रुटिपूर्ण आदत है उसको समाप्त करना भी उपचारात्मक शिक्षण होता है। बालकों को हीन भावना को दूर करना भी उपचारात्मक शिक्षण के अंतर्गत आता है। तो दोषित मनोवृत्ति त्रुटिपूर्ण आदतों को समाप्त करना भी उपचार के अंतर्गत आता है। गलत ढंग से सीखी गई अधिगम सामग्री का पुनः उचित शिक्षण कराना भी उपचार के अंतर्गत आता है। ऐसे आदतों, कौशलों व मनोवृत्तियों को सिखाना जो सीखी जानी चाहिए। तो ऐसी आदतों को डेवलप करना है बच्चे के अंतर्गत जो सीखी जा सकती हैं।
अगला क्या है? अधिगम कठिनाइयों को दूर करना। इसमें अधिगम में जो कठिनाइयाँ आ रही हैं उनको दूर करना उपचार का प्रमुख उद्देश्य होता है। पिछड़े बालकों को हीन भावना से बचाना, हीन भावना से बचाना, ये भी उपचारात्मक शिक्षण के अंतर्गत आएगा। अपराधी प्रवृत्ति के बालकों का उचित मार्गदर्शन करना, जो अपराधी प्रवृत्ति के बालक हैं उनका उचित मार्गदर्शन करना। गंभीर संवेगों से पीड़ित बालकों की अक्षमताओं को दूर करना, पढ़ने के लिए अक्षमताओं को दूर करना, पढ़ने के लिए प्रेरित करना, विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर पढ़ाना, ये होता है उपचारात्मक शिक्षण। अब इसके सिद्धांत कौन-कौन से होते हैं? प्रमुख सिद्धांत। उपचारात्मक शिक्षण वास्तविक शैक्षिक स्तर से शुरू किया जाना चाहिए। तो वास्तविक शैक्षिक स्तर आपको ध्यान रखना है, शुरू किया जाना चाहिए। छात्रों को प्रगति के बारे में बताना चाहिए, अभ्यास करवाना चाहिए। बार बार ये मोस्ट है, प्रमुख सिद्धांत कौन सा है? अभ्यास का सिद्धांत। तो अभ्यास करवाना चाहिए। अभ्यास कार्य के लिए निरंतर सराहा जाना चाहिए। दिए गए कार्यों अभ्यासों में भी भिन्नता होनी चाहिए। एक जैसे कार्य नहीं दिए जाएं, बार बार अलग अलग प्रकार से कार्य दिए जाएं, जिससे कि छात्र ऊबे नहीं, उसको बोरियत महसूस नहीं हो। अब क्वेश्चन देखते हैं। चिकित्सात्मक अध्यापन को कहा जाता है, चिकित्सात्मक अध्यापन को कहा जाता है निदान, उपचार, निदान व उपचार या उपलब्धि। अब देखो इसमें जब चिकित्सात्मक कहा जाता है तो चिकित्सा के अंतर्गत तो दोनों आ सकते हैं, तो ये तो होगा ही होगा नहीं। इसमें दे रखा है चिकित्सात्मक अध्यापन, अध्यापन में आएगा सीधा का सीधा सिर्फ उपचार, क्या आएगा? उपचार।
वो तो बुरी तेरे
उपचारात्मक शिक्षण द्वारा, उपचारात्मक शिक्षण,
टाइम पास
उपचारात्मक शिक्षण द्वारा क्या होता है? अध्यापकों की कमियों का उपचार नहीं, अध्यापक से कोई लेना देना नहीं है। छात्रों के घायल होने पर उपचार करना, घायल होने पर नहीं। कुछ कह नहीं सकते तो ये भी गलत। छात्रों की कमजोरियों का निदान कर उसे दूर करने हेतु शिक्षण करते हैं। तो छात्रों की कमजोरियों का निदान कर उसे दूर करने हेतु क्या करते हैं? शिक्षण कराते हैं। तो ये होता है उपचारात्मक शिक्षण। ये क्या होता है? उपचारात्मक शिक्षण। I hope आपको समझ आ रहा होगा। उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य है, उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य क्या है? छात्रों की त्रुटियों का पता लगाना। छात्रों की त्रुटियों का पता लगाना, ये तो निदान में जाएगा, गलत।
छात्रों के प्रति रुचि उत्पन्न करना गलत, विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना तो हो सकता था, लेकिन छात्रों के प्रति रुचि उत्पन्न करने से क्या मतलब है इसमें, तो ये भी गलत हुआ। यदि विषय के प्रति रुचि होता तो सही होता। छात्रों की प्रकृति का ज्ञान प्राप्त करना, छात्रों की प्रकृति हमें किससे प्राप्त होगी, उपलब्धि परीक्षण से प्राप्त होगी, तो ये भी नहीं होगा। छात्रों का पिछड़ापन दूर करना, जो छात्र पिछड़ गए हैं उनका जो पिछड़ापन है वो दूर करना उपचारात्मक शिक्षण के अंतर्गत आता है, तो ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, यदि कोई विद्यार्थी अशुद्ध लिखता है तो आप क्या उपचार करेंगे? यदि कोई विद्यार्थी अशुद्ध लिखता है, अब आपको पता चल गया कि कोई विद्यार्थी कैसा लिख रहा है, अशुद्ध लिखता है, तो क्या उपचार करेंगे? निदानात्मक परीक्षण नहीं होगा, क्योंकि आपको तो पता ही चल गया कि अशुद्ध लिख रहा है तो ये तो होगा ही नहीं। माँ बाप से शिकायत करना ये भी नहीं होगा, उसे दंड देना ये भी नहीं होगा, तो क्या होगा इसमें? होगा उपचारात्मक शिक्षण। नेक्स्ट, उपचारात्मक शिक्षण में नहीं होना चाहिए। उपचारात्मक शिक्षण में क्या नहीं होना चाहिए? उत्साहवर्धन होता है, अभ्यास होता है, उप, उपहास या सहानुभूति। उपहास कहते हैं हम निंदा को, उपहास किसको कहते हैं? निंदा को, हंसना, तो ये नहीं होता। एक बालक जरूरत से ज्यादा अपने आप को असमर्थ समझ रहा है, वह हीन भावना से ग्रंथि से पीड़ित है, तो आत्मविश्वास खो बैठा है। एक शिक्षक के नाते आप उसका उपचार कैसे करेंगे? तो ये रीट 2021 में आया था, इसमें लिखा नहीं है मैंने, रीट 2018 में, सॉरी रीट 2018 में आया था। दंड देकर कदापि नहीं, परिवार को सूचना देकर नहीं, मित्रों के साथ घूमने की प्रेरणा देकर नहीं। तो देखो ये तीनों ही विकल्प आपको नकारात्मक से लग रहे हैं, एक ही विकल्प ऐसा है जो कैसा है, सकारात्मक, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार। एक ऐसा शब्द है सकारात्मक भी है और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भी सही होगा। उपचारात्मक शिक्षण के लिए आवश्यक नहीं है, उपचारात्मक शिक्षण के लिए आवश्यक नहीं है, क्या नहीं है? शिक्षण विधि को स्थायी रखना, विद्यार्थियों की किसी भी गलती की अवहेलना नहीं करना, पहले निदानात्मक परीक्षण कर लेना। तो पहले सही बात है, उपचार तभी तो होगा जब निदान होगा, निदान के बाद उपचार आता है, तो उपचार का आधार क्या होता है? निदानात्मक परीक्षण उसका आधार होता है, तो ये तो है। तो विद्यार्थियों की किसी भी गलती की अवहेलना नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल सही है, क्योंकि यदि आपने किसी भी बालक की गलती की अवहेलना कर दी तो बालक के मन में हीन भावना उत्पन्न हो सकती है, इसलिए वो पिछड़ भी सकता है, तो उसका उपचार ठीक से नहीं होगा, तो ये भी ठीक है। शिक्षण विधि को स्थायी रखना, ऐसा तो नहीं है कि आपने शिक्षण विधि को स्थायी रखना उपचारात्मक शिक्षण में पढ़ा हो, आप अपनी शिक्षण विधि को परिवर्तित भी कर सकते हो जिससे बालक का उपचार अच्छे से हो सके। एक तरीके से उपचार नहीं हो रहा है तो हम दूसरे दूसरे तरीके से उपचार कर सकते हैं, तो शिक्षण विधि को स्थायी रखना इसमें आवश्यक नहीं होता।
ये थे दस क्वेश्चन। आई होप आपका उपचारात्मक शिक्षण अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यदि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया है तो कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना ना भूलें, और यदि आप न्यू हुए तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं इसी प्रकार के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care all of you. जय हिंद, जय भारत।